में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बिठूर थाना क्षेत्र का मामला है। बिठूर स्थित साधन धाम आश्रम पर एक कथावाचक के द्वारा कब्जा करने के प्रयास के संबंध में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। हमारे बीच अशोक अग्निहोत्री हैं, जिनका कहना है कि कथावाचक इनके आश्रम पे कब्जा कर रहे हैं। इन्होंने क्षेत्रीय थाना से और कमिश्नर से भी गुहार लगाई है, जबकि कमिश्नर ने कार्रवाई की इनको पूरा आश्वासन दिया है, लेकिन इनका कहीं भी कोई भी सुनवाई नहीं हो रही है। ये पूरे कागजात और पूरे पेपर के साथ और जो कथावाचक है आश्रम पे कब्जा कर रहे हैं।
फिर ये अपनी माँ को कथा सुनाने के लिए हमारा आश्रम गंगा जी के तट पे है। ये कथा सुनाने के लिए हमसे जगह मांगी, मैंने पंडाल लगाने की जगह दे दी। ये डेढ़ महीना पहले ये मेरे पास आया कि मुझे रंगाई पुताई कराना है, हमारे भक्त लोग आएँगे। तो मैंने कहा रंगाई पुताई आश्रम ही कराता है। जैसे मेरे पास स्थिति है, मैंने दो लाख रुपए नगद, पचपन हज़ार रुपए का लोहा जो हमारे गटर वगैरह कबाड़ पड़ा था वो दिया, सड़सठ हज़ार रुपए के टाइल्स दिए और ईंटा दिया। इसके बाद में इसने काम शुरू किया। दो दिसंबर को इसने हमारे तीन गुरु भाइयों की समाधि थी, जिसमें दो की इसने तोड़ दी और समाधि तोड़ के लेबलिंग करवा के जेसीबी चलवाई और उस पर अपना पंडाल लगा लिया। हम लोग, हमारा कार्यक्रम तीन दिसंबर से वहाँ का जो वार्षिक कार्यक्रम होता है यज्ञ भागवत को अड़तालीस वर्षों से निरंतर चला आ रहा है। तो मैंने गुरुजी से कहा तो गुरुजी ने कहा कि विघ्न मत डालो, इसकी कार्रवाई दस तारीख के बाद करेंगे, ने हमारा कार्यक्रम बेकार हो जाएगा कि समाधि टूटी, यहाँ पुलिस कचहरी होगी, ये सब अच्छी बात नहीं है। इसलिए हम लोग शांत हो गए। और जब मैंने इसको दस तारीख को कहा, जो कमरा दिए थे इसके साथ साज बाज बजाने वालों को, इसने क्या किया, हमारे गुरुदेव भगवान का उसमें सब कुछ जो उनकी संपूर्ण जीवन की भिक्षा थी उसमें एकत्र थी, इसे जबरन वहीं सामान निकाल के फेंक दिया और ताले लगा के चला गया। और कहता, धमकी भी देता है कि जो करना हो कर लो। हम चौदह दिसंबर को इसने रात के नौ बजे गुरुदेव भगवान की दाढ़ी पकड़ के खींच दी और बाहर निकाल दिया। वो वहीं बैठ गए। फिर पुलिस प्रशासन आया और उनको अंदर किया, समझा बुझा के हमारे और गुरु भाई वगैरह हैं उनको समझाया बुझाया, तब वो अंदर हुए। लेकिन अब भी वो अपनी बात पे अड़े हुए हैं कि अगर मुझे शासन प्रशासन से मदद नहीं मिली तो मैं जल समाधि ले लूँगा। अगर उन्होंने जल समाधि ली तो मैं भी उनके साथ जल समाधि ले लूँगा और हमारे साथ कई हमारे गुरु भाई ऐसा करने के लिए तैयार हैं।
इस वक्त हमारे बीच अशोक जी हैं, जो श्री मोहिनी बिहारी सेवा संस्थान के अध्यक्ष श्री अभिषेक कृष्ण शास्त्री पर आरोप लगा रहे हैं, कब्जे का आरोप लगा रहे हैं। आपने थाना अध्यक्ष बिठूर से बात करी, उसके बाद क्या हुआ?
बात की थाना अध्यक्ष महोदय का बड़ा अच्छा निर्णय था। उन्होंने तत्काल दो दरोगा भेजे कि जाइए महंत का आप बयान लेके आइए। अगर महंत कहते हैं कि इस अभिषेक शास्त्री को आश्रम में नहीं रख आने देंगे तो तत्काल उसको उठा के बंद कर दो और उसका सामान निकाल के फेंक दो जो भी है, और महाराज जी को कब्जा दे दो।
अच्छा।
हम उनकी सेवा करेंगे, उनकी संपत्ति की पावर ऑफ अटार्नी मेरे पास नहीं है, केवल मैं उनका सेवक हूँ और ना ही मुझे मेरा ये हमारे गुरुदेव भगवान स्वामी महेशानंद जी महाराज, जो नैमिष व्यास पीठाधीश्वर जगताचार्य स्वामी नारदानंद जी महाराज के प्रिय शिष्य हैं, ये निरंतर 48 वर्ष से वहाँ यज्ञ भागवत प्रतिवर्ष तो वहाँ करवाते हैं।
कितने कितने साल से कब्जा रहा है? क्या मांग है आपकी कानपुर पुलिस कमिश्नर से?
हमारी मांग ये है कि ऐसे दुष्ट व्यक्ति से हमें छुटकारा दिलाया जाए और जिससे मुझे मेरे गुरुदेव भगवान को जान का खतरा है और कभी भी मेरे साथ ये धोखा कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, क्योंकि ये कथा प्रवक्ता के रूप में एक गुंडा और कब्जा करने वाला व्यक्ति है। उसने देखा कि भारत की ऐसी कोई अच्छी जगह नहीं होगी जैसा मेरा आश्रम गंगा जी के तट पे, परंतु वह दिव्यता है, भव्यता नहीं है। इसने दो समाधियां तोड़ी, बहुत बड़ा अपराध किया। ये सिर्फ एक गुंडा कर सकता है, कोई कथावाचक नहीं कर सकता है जो इसने किया है का।
धन्यवाद। हमारे बीच अशोक अग्निहोत्री हैं जो सीधा आरोप लगा रहे हैं बिठूर स्थित सा, साधन धाम आश्रम पर कथावाचक का अवैध कब्जा पर। थाना बिठूर का मामला है और लगातार इनकी शिकायत कमिश्नर तक पहुंच गई है। आज ये गुहार कानपुर प्रेस क्लब में आके कॉन्फ्रेंस के जरिए कर रहे हैं। अब देखना बाकी है इनको न्याय मिलता है कि नहीं। सीनियर वीडियो जर्नलिस्ट शावेज के साथ मैं Faiz Rasool, anti crime times, Kanpur press club, Kanpur.